नमस्कार, आप सबका स्वागत है आज की वीडियो में। आज हम डिस्कस करेंगे Class 7th की Social Science की Worksheet, Worksheet नंबर 7, जिसका टॉपिक है पर्यावरण के कारक। ये हम Hindi और English दोनों में ही डिस्कस करने वाले हैं। किसी भी जीवित प्राणी के चारों ओर पाए जाने वाले लोग, स्थान, वस्तुएँ और प्रकृति को हम क्या कहते हैं? पर्यावरण। इसमें प्राकृतिक, मानव निर्मित और मानव तीनों ही शामिल हैं। भूमि, जल, वायु, पेड़ सब ही इसके अंदर प्राकृतिक पर्यावरण में आते हैं। इनमें से क्या होते हैं, कुछ क्या होते हैं जीवीय और कुछ अजीवीय। तो बच्चों, पर्यावरण के दो कारक हैं, बायोटिक और एबायोटिक, जैविक कारण और अजैविक। जैविक मतलब ये किसी भी पर्यावरण में जीवित घटक होते हैं, जैसे कि मनुष्य, जानवर, पेड़। ये क्या है, लिविंग है, जिसके अंदर जान होती है, और इसको हम English में बोलते हैं बायोटिक। और Hindi की बात करें तो अजैविक मीन्स एबायोटिक कंपोनेंट्स। ठीक है बच्चों, इसको हम बोलेंगे एबायोटिक। तो एबायोटिक कंपोनेंट्स मीन्स अजैविक, जिसके अंदर जीवन नहीं होता है, जो निर्जीव होते हैं, जैसे कि मिट्टी, वायु, जल, हवा, ये सब क्या हो गए हमारी निर्जीव। तो कुछ उदाहरण हैं, जैसे कि आपको उदाहरण लिखने हैं। पहला है जैविक कारक, जैसे कि पौधे, जानवर, पक्षी, ठीक है, और पेड़ पौधे हो गया, मनुष्य। तो ये सब क्या हैं आपके जैविक। उसके अलावा दो एग्जाम्पल और लिख लीजिए किसी भी जैविक का, कीड़े मकोड़े, कीट, ठीक है। अजैविक जैसे कि भूमि, मिट्टी, वायु, जल, अग्नि, ये सब हो गया। अब उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चंस, जैव मंडल में दो शामिल हैं, डैश और डैश कारक। कौन से कारक है बच्चों वो? जैविक और अजैविक कारक। अब उसके बाद नेक्स्ट है, अजैविक एक पारितंत्रिक के जीवित भागों में परिभाषित करता है। ये क्या है? गलत है, क्योंकि अजैविक क्या होता है? जिसके अंदर जीवन नहीं होता। जैविक का अर्थ क्या है? जैविक का अर्थ है जिसके अंदर पर्यावरण का वो भाग जिसके अंदर जीवित घटक होते हैं। अब चलिए एक बार इसको English Medium में देख लेते हैं बच्चों। हाँ जी, हम डिस्कस कर रहे थे बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स। तो फर्स्ट इज आपको एग्जांपल्स लिखने हैं बायोटिक कंपोनेंट्स के, प्लांट्स, एनिमल्स, ह्यूमंस, ट्रीज, ठीक है। And apart from this you can write insects, snake, birds, ये सारे क्या हो गए आपके बायोटिक। एबायोटिक में land, soil, air, water, fire, metal, chair, table, कुछ भी। अब उसके बाद नेक्स्ट है आपका first question, the biosphere contains both dash and dash components which are biotic and abiotic components.
The next is abiotic defines the living part of an ecosystem. No, it defines the non-living part. What does biotic means? Biotic means they are the living component of any environment. तो बच्चों ये थी हमारी आज की छोटी सी वर्कशीट जिसमें हमने बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में सीखा, जिसमें जीवित होते हैं, जो जीवित नहीं होते, और उसके बाद उनके एग्जाम्पल्स देखिए, इनको क्लासीफाई किया। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.